वर्क एटिन, साइन इन एंड साइन आउट प्रॉम रेडिफ मेल आईडी का साइन इन करना और साइन आउट करना सिखते हैं सबसे पहले तो रेडिफ खोल ले, एड्रेस वारे में रेडिफ.com सिखते हैं अब यहां इस रेडिफ मेल पर क्लिक करते हैं, हमारे को रेडिफ मेल आगया यहां देखिए सबसे उपर एक यूजर नेम लिखा हुआ है और उसके बीचे लिखा हुआ है पास्टर्ड यहां यूजर नेम में अपना यूजर नेम डालते हैं यूजर नेम है अनन्दKR89 और at the rate of reditmail.com लिखने की कोई जरुवत नहीं है तो कि already हम लोग redit mail में ही हैं, हमारा यह वेबसाइट है वो रेडिफ का ही है और redit mail पर ही काम कर रहे हैं इसलिए at the rate reditmail.com लिखने की जरुवत नहीं है, अब पास्वर्ड डालते हैं 123456789 जो मेरा पास्वर्ड है, पास्वर्ड हमेशा रखने रखना चाहिए, किसी को बताना नहीं चाहिए और be signed in, क्या हम हमेशा sign in रहें, कंप्यूटर जब भी login कीजिएगा, on कीजिएगा इंटर्डेट, यह sign in रहेगा इसे हता दिजिए और go click की जिए, जैसे ही go click करेंगे कि हमारे को जो email ID है, वह sign in हो गया और हम अपने email ID मेरा या खुल गया है, मेरे को इस email ID में inbox में देखिए या एक mail आया, इसे click करते है, ready.com को, तो देखिए या email ID हमारे को नीचे दिखाता है, जो mail आया है, या mail मुझे दिखा रहा है, तो इस परकार से हम लोग अपना email ID में sign in हो सकते हैं, और sign out करने के लिए, खोजेंगे कि sign out कहा है, तो देखिए, आपका sign out या है, sign out, click करेंगे sign out पर, तो हम लोग sign out हो जाएंगे, sign out करते हैं, तो देखिए, हम लोग easily sign out हो गया है, तो इस परकार से हम लो कल चो फासवर्ट पर जाल देते हैं और इसे कटा रकाई टे रिक निगे और सब्सक्राइब तो जैसे ही गोब क्लिक कियें कि हमारा Rediff ID खुल गया, Rediff mail खुल गया मेरा ID, देखें लिपरा हाई अनंत कुमार, और यह हमारे को एक mail आया है, जो mail यहाँ पर दिखा रहा है, और sign out करने के लिए, यह sign out बटन है, click करेंगे sign out पर, तो हम लोग Rediff से बाहर आ गए, आप देखिए, बाहर आ चुक है, Rediff home क्लिक किये, हम लोग Rediff के home website पर है, home page पर है,